Realme ने रिसेंटली लॉन्च किया है Realme eleven Pro और eleven Pro Plus, जो Realme के नंबर सीरीज के नए डिवाइसेस हैं। तो इस वीडियो में मैं इन्हीं दोनों डिवाइसेस के बारे में बात करने वाला हूं, प्लस एक ऐसी चीज जिसकी वजह से शायद ये डिवाइस मैं किसी को रिकमेंड ना कर पाऊं। तो उसके लिए वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिए एंड let's begin. तो सबसे पहले बात करते हैं इसके डिजाइन के बारे में। तो किसी भी स्मार्टफोन के कंपैरिजन में मुझे इसका डिजाइन सबसे अच्छा लगा। इसके बैक में आपको वीगन लेदर टेक्सचर मिल जाता है और उसकी फिनिशिंग बहुत अच्छी है। और लेदर टेक्सचर दो कलर्स में अवेलेबल है, एक है सनराइज बीच और दूसरा है ओएसिस ग्रीन। एक एस्ट्रल ब्लैक कलर का डिवाइस भी है, लेकिन उसका जो बैक पैनल है वो प्लास्टिक का है। तो एक छोटी सी एडवाइस, अगर आप लेदर टेक्सचर ले रहे हैं तो प्लीज़ फ़ोन केस यूज़ कीजिएगा, क्योंकि इसका बैक बहुत जल्दी गंदा हो सकता है और साफ करने में मेहनत बहुत लगेगी। इसके साइड्स में प्लास्टिक फ्रेम है, लेकिन बहुत अच्छी फिनिशिंग उसमें भी है। टॉप में आपको एक सेकेंडरी माइक्रोफोन और सेकेंडरी स्पीकर्स मिल जाएंगे। लेफ्ट साइड पूरा ब्लैंक है, वहां पे कुछ नहीं मिलेगा। राइट साइड में वॉल्यूम बटन और पावर बटन मिल जाएंगे। बॉटम में आपको मिल जाएगा प्राइमरी स्पीकर ग्रिल, एक type C port, primary microphone और सिम ट्रे। तो अब इसके डिस्प्ले के बारे में बात करते हैं तो इसमें आपको एक सिक्स पॉइंट सेवन इंच का एमोलेड डिस्प्ले मिल जाएगा with twenty four twelve by ten eighty P full H D plus resolution. इसमें आपको वन ट्वेंटी हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट मिल जाएगी, H D R ten plus का सपोर्ट है, plus hundred percent D C I P three colour gamut भी है। और इसकी पीक ब्राइटनेस है नाइन हंड्रेड फिफ्टी निट्स। इसका मतलब है घर के बाहर भी आपको बहुत अच्छे विजुअल्स मिल जाएंगे। अगर आप कंटेंट कंजम्पशन के लिए एक डिवाइस ढूंढ रहे हैं तो ये एक बहुत अच्छा ऑप्शन है। फिर अब इनकी ऑडियो की बात करें तो दोनों में डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट मिल जाता है, दोनों में स्टेरियो स्पीकर्स हैं और बहुत ही क्लियर आउटपुट मिल जाता है। इनके स्पीकर्स लाउड भी हैं और थोड़ा बहुत बेस भी सुनने को मिल जाता है। वेल, इनके जो बॉटम फायरिंग स्पीकर्स हैं उनकी साउंड क्वालिटी टॉप के स्पीकर्स के कंपैरिजन में बेटर है। और एट the end इसमें three point five M M jack नहीं मिलता है। तो इनकी कनेक्टिविटी फीचर्स की बात करते हैं, dual four G voice over L T E का सपोर्ट है, डुअल फाइव जी का सपोर्ट मिल जाएगा। ऑलमोस्ट सारे फाइव जी इंडियन बैंड्स का सपोर्ट है, तो फाइव जी कनेक्टिविटी की भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। डुअल बैंड वाईफाई सिक्स का सपोर्ट है और Bluetooth version five point two. इसमें अनफॉर्चुनेटली एन एफ सी का सपोर्ट नहीं है, बट ओवरऑल काफी अच्छे कनेक्टिविटी फीचर्स हैं। तो अब इनकी बैटरी की बात करते हैं तो दोनों ही डिवाइसेस में फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी कैपेसिटी मिल जाएगी और लगभग एक से डेढ़ दिन का बैटरी बैकअप मिल जाना चाहिए। Realme eleven Pro में सिक्सटी सेवन what की फास्ट चार्जिंग मिल जाएगी और eleven Pro Plus में हंड्रेड वाट्स की फास्ट चार्जिंग मिल जाएगी और दोनों के साथ बॉक्स के अंदर ही रिस्पेक्टिव चार्जर्स मिल जाएंगे। तो अब इन डिवाइसेस के परफॉर्मेंस की बात करते हैं तो दोनों ही डिवाइसेस में उतना कुछ खास अपग्रेड नहीं है। दोनों में आपको MediaTek Dimensity seventy fifty chipset मिल जाएगा, जो कि पिछले टेन Pro series के डिमेंसिटी टेन एटी चिपसेट से कंपेयर करें तो बहुत माइनर अपग्रेड है और परफॉर्मेंस वाइज बहुत सिमिलर रिजल्ट्स है। दोनों डिवाइसेस में आपको up to twelve G B RAM और up to two hundred fifty six G B storage मिल जाएगी और एडिशनली दोनों में आपको बारह जी बी की डायनेमिक रैम भी मिल जाएगी। इसके बाद इनके सॉफ्टवेयर की बात करते हैं तो मोस्ट ऑफ the time आपको एक स्मूथ एक्सपीरियंस मिल जाएगा, लेकिन सॉफ्टवेयर में ही एक ऐसी प्रॉब्लम है जिसकी वजह से मैं ये डिवाइस शायद आपको रिकमेंड ना करूं। और ऐसा नहीं है कि Realme के डिवाइसेस में ये प्रॉब्लम शुरू से रही है, लेकिन जब से टेन Pro series या फिर Realme U I four release हुआ है तब से ये प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। और जो प्रॉब्लम है वो आप डिवाइस को सेटअप करते समय भी नोटिस कर सकते हैं। इसमें डिवाइस के पर्सनलाइजेशन के लिए बहुत सारे जो परमिशंस हैं वो शुरू से मांगता है और कई बार आप अनकॉन्शियसली नेक्स्ट बटन दबा देते हैं तो उसके लिए बहुत सारे परमिशंस जो है ऑलरेडी टिक्ड होते हैं। क्योंकि मेरे पास ये डिवाइस नहीं है तो मैं आपको दिखा तो नहीं सकता, लेकिन Trakin Teck' ने जो वीडियो अपलोड किया था उसमें बहुत अच्छे से दिखाया है कि ये क्या प्रॉब्लम है। तो मैं आपको रेकमेंड करूंगा कि आप ये वाली वीडियो जरूर देखें। उस वीडियो की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो डिवाइस सेटअप भी हो जाएगा, तो उसके बाद तुरंत आपको बहुत सारे एडवर्टीजमेंट्स, बहुत सारे रिकमेंडेशंस देखने को मिल जाएंगे, बहुत सारे एड्स और ब्लॉटवेयर भी है इस डिवाइस में। इसमें app market, hot apps, hot games, share chat, अदरक लहसुन, पता नहीं क्या क्या एप्लीकेशंस हैं। और ये सिर्फ ब्लोटवेयर ही नहीं, बहुत सारे ऐप रिकमेंडेशन आपको कंटिन्यूसली आते रहेंगे। मेन you आई में आप एप्लीकेशन को सर्च करेंगे तो एडिशनल एप्लीकेशंस के रिकमेंडेशन भी आपको वहीं मिल जाएंगे। प्ले स्टोर से आप कोई भी एप्लीकेशन इंस्टॉल करते तो इंस्टॉल होने के तुरंत बाद आपको एक एडवर्टीजमेंट आ जाएगा। I mean जिस प्राइस रेंज में ये डिवाइस लॉन्च हुआ है उस प्राइस रेंज में तो इतने एडवर्टीजमेंट्स और एप्लीकेशन रिकमेंडेशन नहीं मिलने चाहिए। और सेटिंग्स में एसेसिबिलिटी के अंदर एक इंटेलिजेंट सर्विसेज का ऑप्शन है जो कि बाय डिफॉल्ट ऑन है, और इसमें बहुत क्लियरली मेंशन है कि आपका कौन कौन सा डेटा यूज किया जाता है आपके यूजर एक्सपीरियंस को एनहांस करने के लिए, जिसमें मैसेजेस और कॉल लॉग जैसे बहुत सारे चीज़ें यूज होती है। I will recommend कि इस ऑप्शन को आप मैनुअली जाके डिसेबल कर दें। तो अब इन डिवाइसेस के बहुत बड़े हाईलाइट की बात कर लेते हैं जो इनके कैमराज हैं, और ये एक ऐसा सेगमेंट है जिसमें दोनों ही डिवाइसेस में थोड़ा डिफरेंस देखने को मिलता है। तो सबसे पहले Realme eleven Pro की बात करता हूँ। तो इसमें एक डुअल रेयर कैमरा सेटअप है जिसका मेन सेंसर है हंड्रेड मेगापिक्सल का। इसमें ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन है, इसमें छब्बीस एम एम का फोकल लेंथ है और एपर्चर है F one point seven five. Second, इसमें एक दो मेगापिक्सल का पोर्ट्रेट कैमरा है जिसका फोकल लेंथ है बाईस एम एम और एपर्चर है F two point four. Front में एक सोलह मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा है जिसका एपर्चर है F two point four five. तो इसके इमेज क्वालिटी की बात करें तो not one of the best even in this price range. I mean ठीक है, Realme की इमेज प्रोसेसिंग अच्छी रही है, शार्प इमेजेस मिल जाते हैं, अच्छे कलर्स मिल जाते हैं, लेकिन बहुत सारे सिचुएशंस में बहुत ओवर प्रोसेस्ड इमेजेस लगती हैं, स्पेशली इन लो लाइट। तो अब Realme eleven Pro Plus की बात करते हैं। इसमें एक ट्रिपल रेयर कैमरा सेटअप है जिसका मेन सेंसर है दो सौ मेगापिक्सल का, जो सैमसंग का ISOCELL H P three super zoom camera है। ये दो तीन सिलेबल्स के नाम क्यों नहीं रख सकते। इसमें भी ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन का सपोर्ट है और इसका एपर्चर है F one point seven, one point six nine, हाँ वन पॉइंट सेवन। और इसके बाद आठ मेगापिक्सल का एक अल्ट्रा वाइड कैमरा है जिसका फोकल लेंथ है fifteen point nine M M और एपर्चर है F two point two. See here's the thing, इतना बड़ा जो डिफरेंस है दो सौ मेगापिक्सल और आठ मेगापिक्सल में, तो उसकी वजह से बहुत ही नोटिसेबल डिफरेंस आ जाता है इमेज क्वालिटी में। और जैसे ही आप मेन कैमरा से अल्ट्रा वाइड कैमरा में शिफ्ट होते हैं तो बहुत ही नोटिसेबल डिफरेंस मिल जाता है। फिर उसके बाद एक दो मेगापिक्सल का माइक्रो कैमरा है जिसका एपर्चर है एफ टू पॉइंट फोर। इसके फ्रंट में एक थर्टी टू मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा है जिसका एपर्चर है F two point four five. अब इसकी इमेज क्वालिटी की बात करें तो इलेवन Pro का ही प्ले कर देता हूँ फिर से।
इसकी इमेज क्वालिटी की बात करें तो not one of the best even in this price range। I mean ठीक है, Realme की इमेज प्रोसेसिंग अच्छी रही है, शार्प इमेजेस मिल जाते हैं, अच्छे कलर्स मिल जाते हैं, लेकिन बहुत
you get the point. फिर दोनों ही फोन्स में बहुत सारे फोटोग्राफी मोड्स मिल जाते हैं, ऑटो मोड मिल जाता है, प्रोफेशनल मोड मिल जाता है, स्ट्रीट फोटोग्राफी का मोड है, नाइट मोड है और भी बहुत सारे हैं। फिर वीडियो रिकॉर्डिंग की बात करें तो दोनों में up to four K thirty frames per second की वीडियो रिकॉर्डिंग का ऑप्शन है और स्टेबलाइजेशन के साथ up to ten eighty P sixty frames per second तक की रिकॉर्डिंग मिल जाएगी। स्लो मोशन का भी option up to ten eighty P one twenty F P S और फ्रंट कैमरा में up to ten eighty P thirty frames per second तक की वीडियो रिकॉर्डिंग मिलती है। I feel four K sixty frames per second होना चाहिए था वीडियो रिकॉर्डिंग रेयर कैमराज में, और फ्रंट में भी फोर के का सपोर्ट तो एटलीस्ट होना चाहिए था, बट ठीक है, these options are also good. तो फाइनली अब इनकी प्राइस की बात करते हैं तो Realme eleven Pro की स्टार्टिंग प्राइस है rupees twenty three thousand nine hundred ninety nine और Realme eleven Pro Plus की स्टार्टिंग प्राइस है rupees twenty seven thousand nine hundred ninety nine. तो क्या ये प्राइस सही है? मेरे हिसाब से थोड़ा ओवर प्राइस ज़रूर है ये। आई I mean mean, इस प्राइस रेंज में बहुत सारे ऐसे डिवाइसेज हैं जो इससे भी अच्छा परफॉर्म करते हैं, मोटोरोला, सैमसंग जैसे, इवन नथिंग का फ़ोन शायद इस प्राइस रेंज में आता है। So I would prefer these devices instead of Realme eleven Pro series. और क्या ये डिवाइस मैं सबको रिकमेंड करूँगा? पर्सनली नहीं, लेकिन अगर आपको पर्सनलाइजेशन वाले पार्ट से ज़्यादा कोई प्रॉब्लम नहीं है तो आप इस डिवाइस को कंसिडर कर सकते हैं, क्योंकि इसमें बहुत सारे अच्छे फीचर्स भी हैं, जैसे कि इसका डिस्प्ले बहुत बढ़िया है, इसमें फास्ट चार्जिंग है और स्पेशली इसका डिज़ाइन बहुत ही बढ़िया लगा मुझे। तो इस वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। We'll see you in the next one. Till then take care, bye bye.